फ्रेंड्स, आज के स्पेसिफिक वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका गूगल my business profile के साथ आपको आपका सोशल मीडिया को कैसे ऐड करना है। आपने क्या सुना? मान लीजिए कि आपका फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, लिंक्डइन है, ट्विटर है और ये सारे के सारे प्रोफाइल आप आपका गूगल माई बिजनेस के साथ आप ऐड करना चाहते हैं, कैसे करें? फ्रेंड्स, आपके लिए गुड न्यूज है, मैं लाया हूं गूगल माई बिजनेस का मास्टरी कोर्स आप सभी लोगों के लिए। अगर आप गूगल माई बिजनेस एक प्रोफेशनल वे में सीखना चाहते हैं जिसके तहत आपको किसी भी टाइप का बिजनेस का आप Google my business account create कर सकते हैं, आप गूगल my business profile को वेरीफाई कर सकते हैं, नंबर लाइव कर सकते हैं, रैंक कर सकते हैं, खूब सारे लीड जनरेट कर सकते हैं ऑर्गेनिकली, तो आपके लिए गुड न्यूज है क्योंकि मैं आपको सिखा रहा हूं गूगल my business mastery, जिसमें आप इस कोर्स को सीख के आपका बिजनेस को आप नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हैं। और स्पेसिफिकली अगर आप डिजिटल मार्केटर फ्रीलांसर हैं तो इस कोर्स के माध्यम से आप अपना डिजिटल मार्केटिंग या फ्रीलांसिंग जर्नी जो है स्पेसिफिकली गूगल माई बिजनेस के लिए आप शुरू कर सकते हैं। तो कोर्स को बहुत ही स्पेसिफिकली इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने डिजाइन किया हुआ है। इस कोर्स का अभी ऑफर प्राइस सिर्फ फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ है, एक्चुअल प्राइस फोर थाउजेंड रुपीज़ है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे इस कोर्स का लिंक है, वीडियो के बाद जाकर आप जरूर चेक करें, जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा complete Google my business mastery. इससे पहले यानी 2022-23 में गूगल माई बिजनेस में Social Media Profiles को ऐड करना एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस हुआ करता था। यानी सोशल मीडिया ऐड करने के लिए आपके पास कंपलसरी वेबसाइट होना चाहिए था और वेबसाइट होने के बाद आपको स्कीमा मार्कअप करके आप आपका सोशल प्रोफाइल को ऐड करते हैं। बट ये कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस था, इसके लिए टेक्निकल नॉलेज का होना जरूरी है या फिर आपको आपके वेब डेवलपर का आपको हेल्प लेना पड़ता था। उसके बाद भी गारंटी नहीं होता था कि आपका सोशल प्रोफाइल सारे ऐड होंगे या नहीं। लेकिन आप सबके लिए गुड न्यूज है। गुड न्यूज ये है कि अभी आप बिना टेक्निकल नॉलेज के, यानी कोई भी टेक्निकल नॉलेज का जरूरत नहीं है, आपका वेबसाइट होना कंपलसरी नहीं है, उसके बाद भी आप आपका सोशल प्रोफाइल जो है आपके गूगल माई बिजनेस के साथ आप लिंक कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। जस्ट एक दो मिनट में आप क्विकली कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको इन डिटेल्स में प्रैक्टिकल करके लाइव दिखाने वाला हूं। इंपॉर्टेंट वीडियो है, एंड तक बने रहना। अच्छा लगे लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। आप में से बहुत सारे लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज सब्सक्राइब कर लेना।
सो फ्रेंड्स, आपको अभी मैं प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि आपके गूगल बिजनेस प्रोफाइल पे आपको सोशल मीडिया का लिंक या फिर सोशल मीडिया कैसे ऐड करना है। जैसे इंट्रो में बताया था, कोई भी प्रैक्टिकल नॉलेज का आपको यहाँ जरूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले आपको आपका सोशल मीडिया का लिंक जो है उसको आपको एक जगह पे लेना है। जैसे सोशल मीडिया का लिंक मतलब मान लीजिए कि आप फेसबुक में है, इंस्टाग्राम पे है, लिंक्डइन, ट्विटर पे है, पिंटरेस्ट पे है, तो वो सारे के सारे लिंक आपको एक ही जगह पे आपको लाना है। वर्ड पे, एक्सेल पे आप एक जगह पे ले आइए। मैं यहाँ पे एक एग्जांपल दिखाता हूँ। मान लीजिए कि ये नोटपैड पे हमने हमारा सोशल प्रोफाइल का लिंक यहाँ पे डाल रखा है। जैसे एग्जांपल है लिंक्डइन है, इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, ट्विटर है, तो ये सारे सोशल प्रोफाइल का लिंक आपको राइट तरीके में, यानी आपको मालूम है आपका सारे सोशल प्रोफाइल, तो यहाँ पे आप राइट सोशल प्रोफाइल का लिंक आप यहाँ पे ले आइए। गलत लिंक डालेंगे तो आपको कोई फायदा नहीं होगा। तो राइट लिंक आप लीजिए और उसको एक बार चेक कर लीजिए कि आपने राइट लिंक लाया कि नहीं लाया। सो, यहाँ पे आपका सोशल प्रोफाइल लिंक को आपने इकट्ठा कर लिए, ऐसे मैं एज्यूम करता हूँ। उसके बाद आपको सिंपल जाना है, आपके गूगल बिजनेस प्रोफाइल पे लॉगिन कर लेना है। जिस गूगल बिजनेस प्रोफाइल पे अब आपका सोशल मीडिया को आप लिंक करना चाहते हैं, तो उसके लिए यहाँ पे आपको एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा। एडिट प्रोफाइल, यहाँ पे देखिए एडिट प्रोफाइल लिखा हुआ है, तो एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये बिजनेस इंफॉर्मेशन वाले पेज ओपन हो गया। यहाँ पे आप थोड़ा सा नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे जैसे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, थोड़ा सा आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे वेबसाइट के नीचे देखिए सोशल प्रोफाइल्स लिखा हुआ है। ये फीचर्स जहाँ पे वेबसाइट लिखा हुआ है उसके नीचे सोशल प्रोफाइल लिखा हुआ आ रहा होगा। तो वेबसाइट जो लिखा हुआ है यहाँ पे सोशल प्रोफाइल लिखा हुआ आ रहा होगा, और यहाँ पे देखिए न्यू लिखा हुआ है, और यहाँ पे पेंसिल बटन है एडिट करने का ऑप्शन से। हो सकता है ये अभी अगर आप वीडियो देख रहे हैं, आप में से कुछ लोगों के प्रोफाइल में है ये ऑलरेडी आ गया होगा, हो सकता है कुछ लोगों के प्रोफाइल में नहीं आया होगा। नहीं अगर आया होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है और ये आ जाएगा, मतलब ये रोल आउट हो गया है और बहुत सारे अकाउंट में ये विजिबल होना शुरू हो गया है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सोशल प्रोफाइल न्यू जो लिखा हुआ है यहाँ पे ये पेंसिल बटन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे यहाँ पे जो आर लिखा है उस आर पे क्लिक करना है। आर पे करते हैं क्लिक। जैसे ही हमने आर पे क्लिक किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं सोशल प्रोफाइल लिखा हुआ आ गया। अब ये सोशल प्रोफाइल पे आप जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए क्या क्या सोशल मीडिया यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ट्विटर ऐड कर सकते हैं, यूट्यूब ऐड कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, पिंटरेस्ट और टिकटॉक। तो इतने सोशल प्रोफाइल आप ऐड कर सकते हैं। हालांकि अगर आप इंडिया से है, आप यहाँ पे टिकटॉक ऐड नहीं कर सकते क्योंकि इंडिया में टिकटॉक बैन है, उसको छोड़ के बाकी सारे आप ऐड कर सकते हैं। इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, जो भी सोशल प्रोफाइल में आपका प्रेजेंस है आप सिर्फ उसको ही ऐड कर सकते हो। यहाँ पे कंपलसरी नहीं है कि आपको सारे के सारे सोशल प्रोफाइल ऐड करना है।
फॉर एन एग्जाम्पल कि आप फेसबुक इंस्टाग्राम पे हो तो आप फेसबुक इंस्टाग्राम के लिंक आप ऐड कर सकते हो। आप यूट्यूब में नहीं हो तो ज़बरदस्ती आपको यूट्यूब का लिंक आपको ऐड नहीं करने हैं। हाँ, अगर आप यूट्यूब का आप चैनल बनाते हो, आपका लिंक होता है यूट्यूब का यूआरएल आपके पास होता है तो आप डालिए। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले समझ के आया कि इतने सोशल प्रोफाइल जो है आप ऐड कर सकते हो, है ना। अब मैं रैंडमली एक एग्जाम्पल लेता हूँ। अगेन एडिट प्रोफाइल पे गए, एडिट प्रोफाइल पे जाने के बाद हमने यहाँ पे सोशल प्रोफाइल पे जो है ऐड पे क्लिक किए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी सोशल प्रोफाइल आपको ऐड करना है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पे मान लीजिए कि मैं सबसे पहले फेसबुक को सिलेक्ट करता हूँ कि मेरे पास फेसबुक यूआरएल है, उसको मुझे ऐड करना है। अभी फेसबुक को मैंने सिलेक्ट किया, जैसे ही फेसबुक सिलेक्ट किया यहाँ पे देखिए वेब एड्रेस डालने का ऑप्शन यहाँ पे एनेबल हो गया। अब ये वेब एड्रेस पे आपने जो फेसबुक यूआरएल आपने पहले से रखे होंगे आपके फेसबुक पेज से, तो यहाँ पे आप यहाँ पे डाल दीजिए। यहाँ पे देखिए ये डाल दीजिए, तो यहाँ पे फेसबुक यूआरएल हमने डाल दिए और ये ले लिया। अगर आपका यूआरएल बराबर नहीं होगा, कुछ गलती होगा, तो यहाँ पे रेड कलर के मार्क आ जाएगा। अगर रेड कलर के मार्क आ रहे हैं तो समझ लेना आपके यूआरएल बराबर नहीं है, आपने कुछ गलतियां किया है। अगर आपने कुछ गलतियां किया है, इसको डिलीट करना चाहते हैं तो आप इसको यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं, इसको यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे डिलीट बटन पे क्लिक करके इसको डिलीट भी कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि फेसबुक हमने ऐड कर दिया और आपके पास मान लीजिए कि खाली फेसबुक है, तो यहाँ पे आप सेव बटन पे क्लिक कर देंगे तो ये आपका प्रोफाइल पे अपडेट हो जाएगा थोड़े टाइम में। इमीडिएट शो नहीं होगा, तो मत बोलना कि यार मतलब मैंने ऐड किया नहीं हुआ, टाइम लगता है, तो ये प्रोसेस है। उसके बाद आपने प्लस ऐड सोशल मीडिया पे फिर से क्लिक करना है। फिर से क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए सोशल प्रोफाइल लिखा हुआ है, फिर से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे नीचे और फेसबुक नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि आपने ऐड कर लिए हैं। तो एक ही गूगल my business profile पे एक ही फेसबुक यूआरएल आप ऐड कर सकते हैं। अभी मान लीजिए कि इंस्टाग्राम ऐड करना है तो इंस्टाग्राम को सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे वेब एड्रेस मांग रहा है। वेब एड्रेस का मतलब है कि आपको आपका इंस्टाग्राम का यूआरएल डालना है। देखिए ये इंस्टाग्राम का यूआरएल हमें लेना है, तो इंस्टाग्राम का यूआरएल हमने डाल दिया और इंस्टाग्राम का यूआरएल जो है यहाँ पे हमने इंस्टाग्राम का यूआरएल डाल दिया। अगेन अगर कुछ गलती होगा तो डिलीट कर सकते हो, गलती नहीं है तो आप इसको आगे प्रोसीड करो, सेव कर दो, हो सकता है और आपका प्रोफाइल पे अपडेट हो जाएगा। और ज़्यादा आपको ऐड करना है, यहाँ पे अगेन ऐड सोशल प्रोफाइल करिए। ऐड सोशल प्रोफाइल करने के बाद यहाँ पे देखिए फेसबुक और इंस्टाग्राम अभी और नहीं, नहीं दिखेगा क्योंकि आप ऐड कर चुके हो। जो आप ऐड नहीं किए हो वही यहाँ पे दिखेगा। जो भी लेना है इसको आप सिलेक्ट करो, उसके बाद उसका वेब एड्रेस जो है यहाँ आप डाल दो, है ना। तो ये करने के बाद जो है आपको यहाँ पे सिंपल सेव कर देना है। यहाँ पे एक चीज खास ध्यान रखना है, बहुत सारे लोगों को नहीं समझ आता है। यहाँ पे आपके बिजनेस वाले सोशल प्रोफाइल का यूआरएल डालना है। मतलब मान लीजिए कि फेसबुक पेज, तो फेसबुक पेज का आपका पर्सनल पेज का यूआरएल नहीं डालना है, आपके फेसबुक के बिजनेस पेज का यूआरएल डालना है। इंस्टाग्राम पेज, तो इंस्टाग्राम का जो प्रोफेशनल पेज होता है, बिजनेस पेज होता है, उसका यूआरएल डालना है। आपका LinkedIn, LinkedIn का, हालांकि आप LinkedIn का पर्सनल डाल सकते हो, लेकिन LinkedIn का बिजनेस पेज का यूआरएल जो है वो मैं रेकमेंड करूंगा। सिमिलरली पिंटरेस्ट का भी बिजनेस पेज का यूआरएल और आपका ट्विटर का भी बिजनेस पेज का यूआरएल। तो ये रैंकिंग फैक्टर में जो है ना बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। है ना कितना आसान, इसके लिए कोई टेक्निकल नॉलेज का जरूरत नहीं है, जैसे मैंने इंट्रो में बताया था। अभी सबसे इंपॉर्टेंट बात है, आप में से बहुत सारे ऐसे बिजनेस ओनर है या फिर ऐसे स्मॉल बिजनेस ओनर है जिनके पास सोशल मीडिया नहीं है, या फिर आपने सोशल मीडिया बनाया नहीं है, या फिर आपको नहीं आता है ठीक से बनाना। अगर ऐसा बात है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर है nine double zero four nine six one nine one zero. इस नंबर पे कॉल मत करना, कॉल नहीं कनेक्ट होगा, सिर्फ व्हाट्सअप कनेक्ट होगा। तो आप व्हाट्सअप करके हमें पूछ सकते हैं। हम पेड सर्विस देते हैं इस स्पेसिफिक डोमेन पे, आपका सारे सोशल प्रोफाइल आपको बनाने के लिए हेल्प करेंगे एकदम मिनिमम कॉस्ट में, जिसमें आपका प्रोफेशनल सारे सोशल प्रोफाइल बना के आपके गूगल बिजनेस प्रोफाइल पे इसको ऐड भी कर देंगे। और अगर आप खुद कर सकते हैं तो वेल एंड गुड, अगर आप किसी फ्रीलांसर से कराना चाहते हैं करवाइए, आप कहीं से भी कराइए, लेकिन इस फीचर्स को आप छोड़ना मत। अब आपको अगर आपके प्रोफाइल पे ये फीचर्स दिख रहा है तो आप जरूर करें, अगर नहीं दिख रहा है तो थोड़ा वेट करें, जब भी दिखेगा ये करें। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो फीचर्स है अभी वर्ल्ड के मोस्ट ऑफ द कंट्री में रोल आउट हो गया है। सो आप मान लीजिए कि आप कोई और कंट्री से, अगर आपके कंट्री में ये रोल आउट नहीं हुआ है, आपको नहीं दिख रहा है, ऐसे केस में आपको वरीड होने का ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ा वेट करें, हो सकता है थोड़े टाइम के बाद आपके प्रोफाइल पे दिखने लगेगा। दूसरे इंपॉर्टेंट बात कि आप यहाँ पे सोशल प्रोफाइल ऐड करने के बाद आप ये एक्सपेक्ट मत करना कि दो मिनट में आपके प्रोफाइल पे अपडेट हो जाएंगे, थोड़ा टाइम लगता है, पेशेंसली आपको वेट करना है। एक बार आपने ऐड कर दिया, दस मिनट के बाद दूसरी बार कर रहे हो, फिर से तीसरी बार कर रहे हो, ऐसे मत करना, सस्पिशियस एक्टिविटी में आपका अकाउंट सस्पेंड हो सकता है। तो पेशेंस यहाँ पे रखना आपको जरूरी है। सो, उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव लगा होगा, आपने कुछ न्यू चीज़ें सीखा। अगर आपको पसंद आया लाइक कमेंट्स जरूर करें। आप में से बहुत सारे लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप सभी लोगों को मेरा रिक्वेस्ट है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का इंपॉर्टेंट वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लाता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you so much.